शिक्षा और संस्कृति की आवाज़ जानी पहचानी उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय आपके लिए लेकर आया है 91.2 एफएम पर Hello Haldwani. Hello Haldwani एक सामुदायिक रेडियो है, जिसे आप 91.2 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पर सुन पाते हैं और इस रेडियो को आप तक लेकर आता है उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय। इस रेडियो में जहाँ एक तरफ़ समुदाय और समाज से जुड़े हुए मुद्दे, उनकी अलग अलग चिंताएँ और उन चिंताओं का समाधान होता है तो वहीं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय से जुड़े हुए विद्यार्थियों के लिए भी कई तरह के जानकारी परक कार्यक्रम इस रेडियो में होते हैं। तो ऐसे ही एक कार्यक्रम के साथ आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं विनीता पंत, जो कि उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के मनोविज्ञान विभाग से जुड़ी हुई हैं। और इनकी जानकारी का आज का विषय है चिंतन, अर्थ, प्रकृति और प्रकार, जिसमें चिंतन के अर्थ और प्रकारों के अलावा चिंतन में भाषा और मनोवृत्ति के महत्व पर भी आज की ये जानकारी केंद्रित होगी। तो पेश है आपके लिए ये कार्यक्रम।
सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार। 91.2 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पर आप सुन रहे हैं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय का कम्युनिटी रेडियो Hello Haldwani और मैं विनीता पंत, मनोविज्ञान विभाग, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय से आज आपके सामने लेकर प्रस्तुत हूँ एक विषय जिसका नाम है चिंतन, अर्थ, प्रकृति एवं प्रकार। ये विषय बीए प्रथम वर्ष एवं एमए द्वितीय सेमेस्टर के विद्यार्थियों के लिए लाभकारी है। तो आज की जो ये व्याख्यान है, इसमें हम सुनेंगे कि चिंतन क्या है, चिंतन का अर्थ क्या है, उसका उसके प्रकार क्या है, इसके अलावा चिंतन में भाषा एवं मानसिक वृत्ति या मेंटल सेट का क्या महत्व होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं चिंतन की, आखिर थिंकिंग या चिंतन क्या है। तो चिंतन जो है वो एक ऐसी प्रक्रिया है जो कि हम सभी प्राणियों में होती है, हम सभी चिंतन करते हैं, हम सभी सोच विचार करते हैं और किसी निर्णय पर पहुँचते हैं। तो इसे एक मानसिक प्रक्रिया कहा जाता है और यह बोला जाता है कि यह एक उद्दीपक और उसके प्रति जो हम प्रतिक्रिया करते हैं, यानी स्टिमुलस और रिस्पॉन्स के बीच, या फिर हम कह सकते हैं किसी समस्या जो कि हमारे सामने मौजूद होती है और उसके जो समाधान हम देते हैं उसके बीच होने वाली जो प्रक्रिया है वो है। तो स्पष्ट रूप से हम इसको देख नहीं सकते, हमें नहीं पता होता कि आखिर में क्या चल रहा है, लेकिन ये एक हम कह सकते हैं इम्प्लिसिट मेंटल प्रोसेस है, ठीक है, या फिर कोवर्ट मेंटल प्रोसेस इसको कहा जाता है, जिसको प्रत्यक्ष रूप से हम नहीं देख सकते हैं और खास तौर पर इसे एक मानसिक प्रक्रिया बोला जाता है, फिजिकल प्रोसेस ये नहीं होती है। कई मनोवैज्ञानिकों ने इसको परिभाषित करने का प्रयास किया है, उसी में कागन और हेवनमैन जो है उन्होंने इसको डिफाइन करते हुए बोला है कि thinking is best described as mental manipulation of images, symbols, concept, rules and other meditational units. तो यानी कि हम इसमें जो प्रतिमाएँ होती हैं, इमेज होते हैं, डिफरेंट टाइप के सिंबल्स होते हैं, कॉन्सेप्ट होते हैं, रूल्स होते हैं, इन सब का मेंटल मैनिपुलेशन करते हैं, यानी उनमें हम जोड़ तोड़ करते हैं। जिस प्रकार से जिस स्थिति में हम होते हैं उसके अनुसार हम उसमें जोड़ तोड़ करते हैं और ये जो प्रक्रिया है इसको उन्होंने थिंकिंग या फिर चिंतन बोला है। इसी प्रकार से सेंट्रोक ने एक डेफिनेशन दी है और उसमें उन्होंने कहा है कि thinking involves mental manipulation of information as uh, when we form concept, solve problems, reason and make decision. यानी कि एक तरीके से देखा जाता है यहाँ पे भी मैनिपुलेशन की बात की है, कॉन्सेप्ट्स की बात की है और प्रॉब्लम सॉल्विंग की यहाँ पे बात की गई है, जो कि हमें डिसीजन मेकिंग में हेल्प करती है। तो इन परिभाषाओं के आधार पे और अपने अध्ययनों के आधार पे मनोवैज्ञानिकों ने चिंतन की कुछ खास विशेषताएं बताई हैं, जिसमें हम जो मुख्य विशेषताएं हैं उनमें हम देख सकते हैं कि चिंतन सबसे पहले तो एक मानसिक प्रक्रिया के रूप में देखा जाता है और कहा जाता है कि चिंतन में प्रतीक यानी कि जो सिंबल्स होते हैं, इमेजेस यानी प्रतिमाओं आदि का मानसिक जोड़ तोड़ होता है, मैनिपुलेशन इसमें होता है। उसके अलावा चिंतन जो है उसको एक मध्यस्थ प्रक्रिया बोला गया है। मध्यस्थ यानी कि मीडिएटिंग एक प्रोसेस है। मीडिएटिंग इसलिए है क्योंकि हम, जैसे मैंने पहले भी बताया कि स्टिमुलस होता है और स्टिमुलस के प्रति जब हम रिस्पॉन्स करते हैं तो उसके बीच की जो प्रोसेस होती है उसको हम चिंतन बोल रहे हैं। तो एक मीडिएटिंग प्रोसेस है, इसके बीच में ये मध्यस्थता निभा रही है और इसी कारण से कई बार इसको प्रॉब्लम सॉल्विंग बिहेवियर भी बोल दिया जाता है इस चिंतन की प्रक्रिया को। और इसके अलावा हम विशेषताओं में देख सकते हैं कि चिंतन में हम देखते हैं कि एक, एक कोई समस्या हमारे सामने जो होती है उसके भिन्न भिन्न पहलुओं को संयोजित किया जाता है। मतलब ऐसा नहीं है कि आप एक बार में अगर विजुअल इमेजरी ले रहे हो तो आप उसी पे फोकस कर रहे हो, या एक बार आप कॉन्सेप्ट्स को ले रहे हो, एक बार पास्ट एक्सपीरियंस को ले रहे हो, एक चीज को नहीं ले रहे, बल्कि हम विभिन्न पहलुओं को यहाँ पे संयोजित करते हैं चिंतन की प्रक्रिया में। इसके अलावा हम इसमें देखते हैं कि चिंतन में हम ट्रायल एंड एरर करते हैं, एक बार त्रुटि करते हैं और फिर उसको हम सही करते हैं, इस तरीके से प्रक्रिया चलती है। और इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण है कि इसमें पास्ट एक्सपीरियंसेस का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल देखा गया है, गत अनुभूति का शामिल होती है इसमें। यानी कि जब हम चिंतन करते हैं तो हमारी जो पुरानी जो एक्सपीरियंसेस होते हैं, जो हमने पहले लिए होते हैं, उनको भी हम कहीं ना कहीं अपने चिंतन में शामिल करते हैं और उसके अनुसार फिर हम उस समस्या के समाधान तक पहुंचते हैं। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण ये माना जाता है कि चिंतन में अभिप्रेरण की आवश्यकता होती है, यानी मोटिवेशन का, का यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। विटेकर नाम के मनोवैज्ञानिक हैं, उन्होंने तो ये भी कहा है कि ऑल थिंकिंग is greatly हम कह सकते हैं गोल डायरेक्टेड होती हैं या फिर मोटिवेशनल होती हैं वो। तो एक तरह से देखा जाए कि चिंतन बिना मोटिवेशन के तो होता भी नहीं है, कहीं ना कहीं हमारे पास कोई गोल होता है, कोई मोटिवेशन होता है, तभी हम चिंतन करते हैं उस चीज़ को लेके। इसके अलावा हम चिंतन में देखते हैं कि यहाँ पे भाषा का भी प्रयोग हो रहा है, प्रतिमाओं का भी प्रयोग हो रहा है और जो हमारा मेंटल सेट है, पास्ट एक्सपीरियंसेस है, इन सब का यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट हो रहा है। तो भाषा का तो यहाँ पे कहीं ना कहीं रोल होता है, महत्व होता है, उसके साथ साथ प्रतीकों का भी महत्व होता है, तो दोनों चीज़ों का यहाँ पे महत्व देखा गया है। तो ये चिंतन की कुछ विशेषताएं थी और चिंतन का अर्थ। अब हम आते हैं चिंतन के प्रकार क्या-क्या बताए गए हैं। तो अन्य मनोवैज्ञानिकों ने इसको अलग-अलग प्रकारों में विभाजित करने का प्रयास किया, लेकिन मुख्यतः हम जो देखते हैं कि चिंतन को दो मुख्य प्रकारों में डिवाइड किया गया है, जिसमें कि एक है ऑटिस्टिक थिंकिंग, एक है रियलिस्टिक थिंकिंग। ऑटिस्टिक थिंकिंग जिसको हम स्वली चिंतन बोलते हैं और रियलिस्टिक जिसको यथार्थवादी चिंतन बोलते हैं। स्वली चिंतन जो है वो इस प्रकार का चिंतन है जो कई बार हम ऐसी चिंतन होते हैं जो उद्देश्यपूर्ण नहीं होते हैं, जिसमें कोई गोल नहीं होता, जो किसी समस्या समाधान से नहीं जुड़े होते हैं। जैसे आप सिंपल बैठ के अपने किसी प्लान के बारे में चिंतन करने लगते हैं। <clears throat> मान लीजिए कोई बच्चा है, वो बड़े होके मैं ये बनूँगा, मेरा घर होगा, गाड़ी होगी, मेरे पास ये होगा, इस तरह का अगर वो चिंतन कर रहा है बैठ के, जो कोई गोल डायरेक्टेड तो नहीं है, बस एक चिंतन वो हो रहा है जिसमें फैंटेसी भी इन्वॉल्व हो रही है, काल्पनिक विचार उसमें आ रहे हैं, तो उसको हम स्वली चिंतन बोल देते हैं। और उसके अलावा जो यथार्थवादी चिंतन है वो हमारी जो वास्तविक स्थितियाँ होती है, वास्तविक जो समस्याएँ होती हैं जिनका हमें समाधान करना होता है, उनसे जुड़ा हुआ होता है। जैसे कि नॉर्मल सी अगर हम एग्जाम्पल लें कि अगर आपके सामने आप काम कर रहे हैं कहीं पे, आपके सामने बहुत सारे सामान नहीं है, आपको अचानक से लाइन खींचनी है कॉपी में और आपके पास स्केल नहीं है वहाँ पे, तो आप क्या करते हैं कि आप उस टाइम पे चिंतन करते हैं उस समस्या को सॉल्व करने के लिए और तुरंत आप देखते हैं कि कोई ऐसी चीज़ हो जिससे स्केल की तरह लाइन खींची जा सके, तो आप उसको कर लेते हैं यूज़। उसी प्रकार से अगर आप राह चलते आपकी गाड़ी ख़राब हो गई तो आप उस पर चिंतन कर करके आप उसका समाधान ढूँढने का प्रयास करते हैं। तो वास्तविक स्थितियों से ही जुड़ा होता है। खासकर इन दोनों में अंतर यह है कि जो यथार्थवादी चिंतन होता है वो गोल डायरेक्टेड होता है और उसमें किसी न किसी समस्या का समाधान जुड़ा होता है। फिर जो रियलिस्टिक थिंकिंग है यानी यथार्थवादी चिंतन है, इसको मनोवैज्ञानिकों ने तीन भागों में विभाजित किया है, जिसमें कि एक आता है आपका कन्वर्जेंट थिंकिंग या अभिसारी चिंतन, दूसरा आता है आपका क्रिएटिव थिंकिंग और जिसको हम रचनात्मक या चिंतन भी बोल देते हैं, और उसके अलावा एक आता है आपका इवेल्युएटिव थिंकिंग जिसको आलोचनात्मक चिंतन बोलते हैं। कन्वर्जेंट थिंकिंग जो है वो एक तरीके से डिडक्टिव प्रोसेस इन्वॉल्व करती है। डिडक्टिव यानी कि हम क्या करते हैं, जो हमारे पास पहले से जो तथ्य मौजूद हैं, जो भी हमारे पास इंफॉर्मेशन पहले से मौजूद है, उनके आधार पर व्यक्ति सोच विचार करके, चिंतन करके वो किसी निष्कर्ष पर पहुँचने की कोशिश करता है इसमें कन्वर्जेंट थिंकिंग यानी अभिसारी चिंतन में। उसके अलावा जो दूसरा है हमारा जिसमें क्रिएटिव थिंकिंग जिसको हमने बोला है, वो इंडक्टिव प्रोसेस को इन्वॉल्व करती है। इंडक्टिव जो आगमनात्मक जो रीजनिंग होती है एक तरीके से, उसमें क्या करता है व्यक्ति, जो उसके पूर्व अनुभव हैं वो तो है ही, जो तथ्य हैं वो है, उसके अलावा कुछ नई चीज़ों को वो जोड़ता है, नए तथ्यों को उसमें जोड़ता है और कुछ नया प्रस्तुत करता है। उसके अलावा जो थर्ड आपका जो उसका प्रकार है इवेल्युएटिव थिंकिंग, उसमें अक्सर देखा गया है कि व्यक्ति पूरा इवेल्युएशन कर रहे हैं कि उसके क्या गुण हैं, क्या दोष हैं, क्या लाभ एडवांटेज हैं, क्या डिसएडवांटेज हैं। तो इस प्रकार का पूरा इवेल्युएशन करने के बाद वो चिंतन की प्रक्रिया को अपना पूरा करता है और उससे कोई समाधान निकालने का प्रयास करता है। तो इस प्रकार से चिंतन के प्रकार जो हैं वो मनोवैज्ञानिकों ने दिए हैं। अब इसी में हम यहाँ पे थोड़ा सा इसको भी जान लेते हैं कि क्या जो चिंतन है उसमें भाषा का महत्व है या नहीं है, इसके साथ ही उसमें जो मानसिक वृत्ति हमारी पहले से बनी होती है उसका क्या महत्व है। क्योंकि ये बड़ा प्रश्न मनोवैज्ञानिकों के सामने उठा था कि क्या जब चिंतन होता है तो वो भाषा से आधारित होता है, क्या भाषा का उसमें महत्व होता है या बिना भाषा के भी चिंतन हो सकता है? तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण विषय था, इस पर अध्ययन हुए और देखा गया कि जो मनोवैज्ञानिक हैं उन्होंने इसमें अध्ययन किए और उन्होंने देखा कि कुछ जो मनोवैज्ञानिक शुरुआत में आए, उन्होंने माना कि हाँ भाषा से ही चिंतन होता है, यानी कि भाषा से ही आधारित वो चिंतन होता है। और ये जो विचारधारा थी, इससे प्रभावित जो मनोवैज्ञानिक थे, उसमें खासकर जो थे वो वुल्फ थे, उसके अलावा उसमें सैपर नाम के मनोवैज्ञानिक थे, ब्रूनर थे, बर्नस्टीन थे, इन सब मनोवैज्ञानिकों ने भाषा आधारित जो इसके प्रयोग थे वो किए। उसमें जो सैपर नाम के जो मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने बताया कि उन्होंने अपने कुछ एक्सपेरिमेंट किए जिसमें उन्होंने जो छोटे बच्चे होते हैं इन्फेंट्स होते हैं जिनको हम कहते हैं, शिशु होते हैं जो, और उसके अलावा प्री स्कूल चिल्ड्रन जो होते हैं, जो कि पाँच साल या उससे कम के होते हैं, छः साल या उससे कम के होते हैं, उन पे अपना प्रयोग किया और उन, उनका मानना था कि भाषा जो है, भाषा से ही चिंतन अगर हो रहा है तो क्या हम ये देख सकते हैं जो छोटे बच्चे होते हैं, जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया तो उन्होंने कहा, अपने उस एक्सपेरिमेंट के द्वारा उन्होंने ये कहा कि जो छः साल से बड़े बच्चे होते हैं, जो स्कूल गोइंग होते हैं, और उनमें भाषा का ज्ञान हो चुका होता है और उन लोगों की कॉग्निटिव एबिलिटीज़ अच्छी होती हैं। लेकिन जो छोटे बच्चे होते हैं जिनमें भाषा का ज्ञान नहीं होता है, वो उनकी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ उतनी अच्छी नहीं होती हैं। तो इसको उन्होंने इसी आधार पे बताया कि शायद उनके अंदर भाषा नहीं अभी डेवलप हुई है, भाषा उन्होंने नहीं सीखी अच्छे से, इस वजह से शायद वो थिंकिंग भी उतनी अच्छी नहीं कर पा रहे हैं। जबकि जो बच्चे भाषा सीख जा रहे हैं वो वो काफ़ी अच्छे तरीके से उनकी जो चिंतन प्रक्रिया है वो चल रही है। इसके आधार पर उन्होंने कहा कि शायद भाषा से ही जो हमारी चिंतन प्रक्रिया है वो रेगुलेट होती है। और उसी के साथ ही आगे जाके कुछ और भी अध्ययन हुए, उसमें से एक प्रीमैक जो थे, प्रीमैक ने उन्होंने क्या किया कि सरहा नाम की एक वनमानुष था, उस पर अध्ययन किया और उन्होंने उसको ना भाषा सिखाने का प्रयास किया। यानी कि उस, उन्होंने उसको अलग अलग सिंबल्स अलग अलग कलर्स के थ्रू सौ शब्दों का ज्ञान करवाया। मतलब एक अगर कलर उन्होंने उसको दिखाया, सिंबल, एक ऑब्जेक्ट उसको दिखाया और उसका कुछ अर्थ उसको समझाया जो उसके डेली एक्टिविटीज से जुड़ा हुआ होता था, जैसे खाना मांगना, कुछ काम करना, इस इस तरीके से। तो इस तरीके से उन्होंने सौ शब्दों का ज्ञान उसको करवाया उसके थ्रू। और फिर उन्होंने अन्य वन मानुषों के साथ उसकी तुलना की और जो एक्सपेरिमेंट किया उसमें उन्होंने देखा कि जो सराह था थी जो वो बेहतर चिंतन कर पा रही थी और बेहतर तरीके से समस्या समाधान कर पा रही थी। इस आधार पर भी उन्होंने ये बोला कि शायद भाषा इसमें काफ़ी महत्व रखती है चिंतन की प्रक्रिया में। इसके अलावा वोल्फ को हम यहाँ पे जानते हैं, वोल्फ हाइपोथेसिस एक चलती है जिसमें वोल्फ का मानना था कि चिंतन जो है वो भाषा द्वारा ही निर्धारित होता है, जिसमें उन्होंने भी कहा था all thinking is determined by language, ऐसा वो कहते हैं। और उसके आधार पर वो ये कहते हैं कि भाषा का विकास पहले हो रहा है और फिर चिंतन की प्रक्रिया, यानी इनकी भाषा द्वारा ही वो निर्धारित हो रही है। इसको वोल्फ हाइपोथेसिस के नाम से भी जाना जाता है। तो इस तरीके से जो मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने अध्ययन करने का प्रयास किया और देखा कि जो भाषा है उसमें भाषा का काफ़ी महत्व चिंतन में दिख रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि कुछ मनोवैज्ञानिकों ने इसका विरोध नहीं किया, इसकी आलोचना भी हुई और इसकी आलोचना के बावजूद भी ये जो हाइपोथेसिस है भी काम करती है। जो आलोचनात्मक जो मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने ये कहा कि ऐसा हमेशा नहीं होता है कि भाषा के द्वारा ही पूरी तरीके से जो चिंतन है वो डिटरमाइन हो रहा है या उसी से ही ये आधारित है। इसमें कुछ मनोवैज्ञानिक थे, जैसे पियाजे थे, जिन्होंने अपने डेवलपमेंट के स्टेजेस दिए थे और उसके अलावा क्लार्क थे क्लार्क थी तो उन्होंने बोला कि ऐसा नहीं होता है। अगर यदि ऐसा होता तो फिर क्या होता कि जैसे जो हम देखते हैं ना कि हर कोई भी क्षेत्र हो, कोई भी क्षेत्र का बच्चा हो चाहे वो कहीं की भाषा बोलने वाला हो, कहीं का भी रहने वाला हो, लेकिन उनका कॉग्निटिव डेवलपमेंट एक ही तरीके से होता है। भाषा का विकास उनमें लगभग लगभग समान उम्र में देखा जाता है। तो इस आधार पे पियाजे ने ये बोला कि ऐसा नहीं है, अगर यदि ऐसा होता तो ये भी चीज़ जो है अंतर होती, इसमें भी अंतर होता। लेकिन जब बच्चों का भाषा का विकास का जो क्रम है वो लगभग लगभग एक समान है तो इससे हम ये नहीं कह सकते कि भाषा से ही चिंतन हो रहा है। और जो भाषा जिन बच्चों को नहीं आती है, उनमें भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा चिंतन की जो प्रक्रिया है वो देखी जाती है। ऐसा नहीं कि वो बिल्कुल भी चिंतन की प्रक्रिया उनमें नहीं है। तो इस तरीके से दोनों तरह की जो विचारधाराएँ हैं वो आई। और कुछ मनोवैज्ञानिकों ने कहा कि ऐसा नहीं होता है, ये दोनों प्रक्रियाएँ जो हैं स्वतंत्र भी होती हैं, लेकिन इसके जो बीच की विचारधारा है उनका मानना था कि जब तक हमें भाषा नहीं आती है, जब तक एक बच्चा भाषा नहीं सीखता है, तब तक कि उसकी चिंतन की प्रक्रिया भाषा से मुक्त होती है, लेकिन जब वो भाषा सीख जाता है तो उसकी चिंतन की प्रक्रिया भाषा द्वारा भी आधारित होने लगती है और उसमें भाषा का इन्वॉल्वमेंट भी हो जाता है। तो इस तरीके से दोनों तरह की जो विचारधाराएँ हैं वो हमने देखी। और इसी के साथ सेट था, उसमें देखा था कि role of set in thinking क्या होता है, यानी मानसिक वृत्ति का क्या प्रभाव होता है चिंतन की प्रक्रिया में। क्या कोई मानसिक वृत्ति अगर हमारी बनी है तो वो हमारे चिंतन को प्रभावित करती है या नहीं, इसको देखने के लिए भी मनोवैज्ञानिकों ने अध्ययन किए और उन्होंने देखा कि हाँ, जो मानसिक वृत्ति होती है, यानी किसी मेंटल सेट को अगर हम बना लेते हैं किसी चीज़ के प्रति तो वो हमारी चिंतन की प्रक्रिया को जरूर प्रभावित करता है। और ऐसा देखने के लिए इन लोगों ने, जो मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने कुछ अध्ययन किए और जो मानसिक स्थिति है या मानसिक वृत्ति है उसको समझाने के लिए उन्होंने बोला कि मानसिक तत्परता का अर्थ होता है ऐसी मानसिक स्थिति जिसके सहारे व्यक्ति समस्या की समाधान की तैयारी करता है या उसको ढूंढने के लिए वो सॉल्यूशन खोजने का प्रयास करता है। और इसका अध्ययन करने के लिए इन्होंने दो तरीके के जो अपने स्थितियां थी उनका प्रयोग किया। एक में तो उन्होंने कोशिश की कि वर्बल इंस्ट्रक्शन दिए जाए लोगों को, मतलब कुछ एक्सपेरिमेंट इनके इस तरह के थे कि इसमें इन्होंने जो प्रयोज्य थे उनको वर्बल कुछ क्यूज दिए या हिंट दिए और उसके अलावा जो दूसरी तरह की जो स्थितियाँ थी उन्होंने उसमें क्या करने की कोशिश की, उन्होंने व्यक्ति का जो पास्ट एक्सपीरियंसेस था उसको कंट्रोल करने का प्रयास किया। और अक्सर मनोवैज्ञानिकों ने यह बताया कि जो मानसिक वृत्ति होती है इसके दोनों तरह के प्रभाव होते हैं, यानी कि इसके लाभकारी प्रभाव भी होते हैं और अलाभकारी प्रभाव भी होते हैं। अब एडवांटेजेस इफ़ेक्ट ऑफ़ सेट जो होते हैं उसमें उसके आधार पर ये कहा जाता है कि जब जो व्यक्ति होता है वो किसी समस्या के प्रति या किसी उद्देश्य के प्रति एक सही मानसिक वृत्ति बना लेता है, मानसिक जो उसका सेट होता है वो बन जाता है, सही मेंटल सेट बन जाता है, तो वो चीज़ उसकी समस्या समाधान में उसको हेल्प करती है, उसकी मदद करती है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ़ अगर मानसिक वृत्ति गलत बन जाती है उस समस्या के प्रति तो उससे क्या होगा, उसको नुकसान होगा, यानी वो प्रॉब्लम सॉल्विंग में उसको हेल्प करने की बजाय उसको दिक्कत करेगी, नहीं कर पाएगा वो समस्या को समाधान। तो जो उसकी पहली स्थिति थी जिसमें कि advantageous effect of mental set है, वहाँ पे मनोवैज्ञानिकों ने अध्ययन किया और अध्ययन करने के आधार पे उन्होंने उसमें कुछ खास जो फ़ेमस एक्सपेरिमेंट है उनकी, उनको मैं हल्का सा इंट्रोड्यूस करती हूँ। जैसे कि इसमें मायर्स की, मायर नाम के जो मनोवैज्ञानिक थे उनके कुछ एक्सपेरिमेंट हैं, तीन एक्सपेरिमेंट हैं उनके, वो खासतौर यहाँ पे प्रचलित हैं, जिसमें उन्होंने एक पेंडुलम समस्या का प्रयोग जो है वो करके दिखाया और दूसरा उन्होंने रस्सी बांधने की समस्या का प्रयोग बताया और तीसरा उन्होंने एक प्रयोग किया था जिसमें उन दोनों समस्याओं से हटके उन्होंने कुछ समस्याएँ रखी थी। पेंडुलम जो समस्या थी उसको अगर हम शॉर्ट में समझे तो उसमें इन्होंने पाँच समूह रखे थे और उन पाँच समूहों को उन्होंने अलग अलग तरह की स्थितियों में रखा था। जो पहला समूह था इसको जो समस्या इन्होंने दी थी उस सिर्फ़ समस्या दी और कुछ नहीं दिया। जो दूसरा समूह था उसमें उन्होंने क्या किया, उस समस्या को दिया और समस्या को बताने के साथ ही उन्होंने एक डेमोन्स्ट्रेशन दिया, मतलब कोई एक डेमोन्स्ट्रेशन दिया प्रॉब्लम सॉल्विंग का, और उसके साथ उनको कहा कि ये डेमोन्स्ट्रेशन आपकी समस्या से जुड़ा हुआ नहीं है, इससे आपकी समस्या का कोई समाधान नहीं होगा, ये सिर्फ़ आपको दिखाया गया है। जो तीसरा समूह था उन्होंने उसको समस्या दी और समस्या के साथ उनको सिर्फ़ वर्बल इंस्ट्रक्शंस दिए। जो एक और समूह था उसमें उन्होंने उसको समस्या देने के साथ ही उन्होंने एक डेमोन्स्ट्रेशन दिया और डेमोन्स्ट्रेशन में उन्होंने कहा कि आपको जो डेमोन्स्ट्रेशन हमने दिया है ये आपकी इस प्रॉब्लम सॉल्विंग में आपको हेल्प करेगा। इसके साथ फिर एक पांचवा समूह था, उस पाँचवें समूह को उन्होंने समस्या दी, समस्या के साथ में उन्होंने उनको कुछ वर्बल इंस्ट्रक्शंस दिए और उसके बाद उन्होंने उनको डेमो भी दिखाया। इसके बाद उन्होंने लास्ट में उनको ये कहा कि अगर आप इन सब चीज़ों को समायोजित कर दें या कंपाइल कर दें एक तरीके से तो आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग में हेल्प मिलेगी। तो रिज़ल्ट में उन्होंने पाया कि जो प्रथम चार समूह थे उसमें बहुत कम लोग जो थे वो समस्या को कर पाए थे, जबकि जो उस निर्धारित समय तो में तो वो कर ही नहीं पाए थे, जबकि जो पांचवा समूह था उसमें काफ़ी अच्छा प्रदर्शन देखा गया था, जब जिसमें उनको अलग से संकेत दिए गए थे कि अगर आप इनको समायोजित कर लेंगे तो आपको समाधान मिल जाएगा। तो इस तरह से उन्होंने बताया कि जब हम अच्छा एक मेंटल सेट जो है उसका हम हिंट दे देते हैं और एक अच्छा मेंटल सेट बना देते हैं किसी समस्या के प्रति, जो कि फेवरेबल होता है तो शायद मेंटल सेट से प्रॉब्लम सॉल्विंग में हेल्प मिलती है। तो इसी तरीके से उन्होंने एक रस्सी बांधने का प्रयोग किया था और जो तृतीय उनका प्रयोग था, उसमें उन्होंने देखा था कि जो उनके जो पहले दो प्रयोग थे, पेंडुलम और रस्सी बांधने वाली समस्या, उसमें उन्होंने देखा था कि प्रयोग जो समस्या को सॉल्व नहीं कर पा रहे थे, उसका कारण था कि उनका जो सेट है वो रॉन्ग बन गया था, गलत सेट वो बना ले रहे थे। तो इसी समस्या का समाधान करने के लिए उन्होंने अपना जो तीसरा एक्सपेरिमेंट है उसको भी किया था। उसमें उन्होंने एक्सपेरिमेंटल ग्रुप और कंट्रोल ग्रुप लेके उस समस्या को उनको दिया और अलग अलग स्थितियों में रख के उन पर एक्सपेरिमेंट किया था। इसके अलावा जो दूसरा इसका जो विचारधारा थी, जिनका मानना था कि डिसएडवांटेज भी होता है इस मेंटल सेट का। यदि मनोवैज्ञानिकों का ने देखा कि यदि हमारा उस समस्या के प्रति पहले से रॉन्ग सेट बन जाता है तो वो हमारे लिए अलाभकारी होती है, यानी हम समस्या समाधान को सही से नहीं कर पाएँगे या बहुत टाइम लेंगे या हारमान हो जाएँगे एक तरीके से। तो इसी के क्रम में यहाँ पे भी कुछ तरह के प्रयोग किए गए, जिसमें कि ल्यूचन्स का एक एक्सपेरिमेंट यहाँ पे काफ़ी प्रचलित है। उसके अलावा यहाँ पे डंकर नाम के जो मनोवैज्ञानिक थे, उन्होंने जो ये अंध प्रभाव है, यानी कि हम मेंटल सेट रॉन्ग बना ले रहे हैं, इसके लिए उन्होंने एक टर्म यूज़ किया था, उसको उन्होंने कहा फंक्शनल फिक्सडनेस, यानी कि हमारी फिक्सडनेस हो जा रही है, फिक्स हो जा रहे हैं हम किसी सॉल्यूशन के लिए और फिर हम उससे हट के सोच ही नहीं पा रहे हैं। वो फिक्सडनेस जो है वो हमें दूसरे तरीके से चिंतन करने के लिए, दूसरे तरीके, तरीकों का उपयोग करने के लिए मोटिवेट नहीं कर रही है, हम उसी रास्ते पर चल रहे हैं जो कि गलत है। तो इस जो ये प्राकल्पना थी इसको, या फिर हम कहें कि जो ये वाला जो सेट था कि डिसएडवांटेज भी होता है, इसका प्रयोग दिखाने के लिए ल्यूचेंस ने एक फ़ेमस एक्सपेरिमेंट किया था, जिसको वाटर जार प्रॉब्लम कहा जाता है, जिसमें कि नौ समस्याएँ थी और उनको हाइपोथेटिकली तीन वाटर जार दिए जाते थे प्रयोजकों को। तीन वाटर जार के, के बारे में उनको हाइपोथेटिकली सोचने के लिए कहा जाता था और वो नौ समस्याएँ, उसमें से जो पहली समस्या होती थी वो एक डेमो के रूप में उनको दी जाती थी और बाकी समस्याओं को उनको करना होता था। तो ये जो एक्सपेरिमेंट है इसको आप देख सकते हैं, यूट्यूब वगैरह में भी आपको ये मिल जाएगा, क्योंकि ऐसा समझने में इसमें थोड़ी दिक्कत होगी। तो इस तरीके से जो रोल ऑफ़ मेंटल सेट है उसको भी मनोवैज्ञानिकों ने समझाने का प्रयास किया। तो अगर हम इसको सिंपल उदाहरण से समझे कि समझिए कि आप मैथ्स के कुछ सवाल कर रहे हैं अगर, तो मैथ्स के सवाल अगर मान लीजिए एक ही तरह के फॉर्मूले, चार पाँच तरीके के फॉर्मूले और चार पाँच तरीके के रूल्स अगर आपके मैथ्स के सवालों में हैं, आपने शुरू के पाँच सवाल किए और आप कर रहे थे तो एक सवाल एक ही तरीके से हुआ, दूसरा भी उसी तरीके से हुआ, तीसरा भी उसी तरीके से हुआ, तो आपका एक मेंटल सेट बन गया वहाँ तक आते आते कि अच्छा सवाल इसी तरीके से हो रहे हैं और फटाफट आप करते जा रहे हैं। लेकिन अचानक से अगर सवाल जो है वो दूसरे तरीके का आ जाए और उसमें वो मेंटल सेट काम ना करे, उसमें दूसरे तरीके का प्रॉब्लम सॉल्विंग हो, तो आप उसी मेंटल सेट में फिक्स हो चुके होंगे, तो आप उसको भी उसी तरीके से करने की कोशिश करेंगे, दूसरा आप तरीका अपनाएँगे नहीं, आपके फिक्सडनेस आ जाएगी वहाँ पे, तो वो आपको डिसएडवांटेज करेगा।
और वहीं अगर मैंने एक मेंटल सेट आपको दिया कि इसको इस तरीके से करना है, कोई हिंट मैंने आपको दिया और आपने उसको कर लिया तो वो सही मेंटल सेट आपको लाभ करेगा वहाँ चिंतन की प्रक्रिया में। तो इस तरीके से हमने जाना कि चिंतन क्या है, चिंतन का अर्थ क्या है और किस तरीके से उसको डिफाइन किया गया, उसकी विशेषताएँ क्या हैं, मुख्यतः उसके प्रकार क्या बताए गए हैं और भाषा का क्या चिंतन में रोल होता है, इसके साथ में मानसिक वृत्ति या मेंटल सेट का यहाँ पे क्या रोल होता है। तो आज के व्याख्यान में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए विषय के साथ। धन्यवाद।